सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सेंपाई एक्सप्लेनर और आज मैं लेके आया हूँ एक न्यू Manhwa. तो चलो बिना किसी देरी के इसको शुरू करते हैं। तो Manhwa की स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि आज से हजारों साल पहले धरती पर एक काफी बड़ा एस्टेरॉइड आके गिरा था और उसी एस्टेरॉइड के अंदर से निकले काफी सारे अंडे और उन अंडों से निकले काफी सारे खतरनाक बड़े बड़े मॉन्स्टर्स और इन सारे के सारे मॉन्स्टर ने हर जगह काफी बुरी तरीके से तबाही मचा दी और यहाँ तक कि गवर्नमेंट भी इनके खिलाफ कुछ नहीं कर पाई और आर्मी भी इनके सामने बुरी तरीके से हार गई। जिसके बाद ऑथर हमें बताता है कि काफी सालों के बाद वहां पर एक ह्यूमन आया जिसने एक पावर बनाई और उस पावर को कहा जाता है स्पिरिचुअल कॉन्ट्रैक्ट। जिसके बाद हमें बताया जाता है कि ये स्पिरिचुअल पावर काम कैसे करती है। तो उस मैटर में जो लड़की होती है वो अब एक करती है अपने स्पिरिट को और जो लड़का होता है वो उस स्पिरिट को कंट्रोल करता है अपनी पावर के मुताबिक। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमको देखने को मिलती है कॉइन टैंक अकेडमी, जहां पर एक लड़की अपने स्पिरिट लेवल को चेक कर रही होती है एक पत्थर पर हाथ धरकर और जैसे ही वो मेथड पूरा हो जाता है तो हमको देखने को मिलते हैं एक प्रोफेसर जो कि कह रहे होते हैं कि गोलिंग rank C clear spot talent sharpness, जिस पर वही लड़की कह रही होती है कि इसका कुछ फायदा नहीं, ये एक ऑर्डिनरी सा सी लेवल टैलेंट है। उसके बाद देखने को मिलता है हमें हमारा मेन कैरेक्टर जो कि अपने मन में कह रहा होता है कि आज एनुअल अवेकनिंग सेरेमनी है और मैं अभी अभी इस बंदे की बॉडी में आया हूँ तो मुझे बिल्कुल भी पता नहीं है कि मैं कौन सी स्पिरिट कंट्रोल को अवेक करूंगा। जिसके बाद हमें देखने को मिलती है एक खूबसूरत सी लड़की जिसका नाम होता है शाओमी और शाओमी जैसे ही उस स्टोन को टच करती है वैसे ही वो स्टोन काफी अच्छी तरीके से ग्लो करने लगता है और वहां पर एक स्पिरिट अवेक होती है। जिसके बाद प्रोफेसर सभी को बताता है कि शाओमी ने अभी अभी एक एस लेवल की स्पिरिट को अवेक किया है। इसके बाद सभी लोग जो पीछे खड़े होते हैं वो बातें करने लगते हैं अभी अभी शाओमी ने यहाँ पर एस लेवल की अवेकनर की है, तो अब जरा सोच के देखो कि अगर यहाँ पर कोई और एस लेवल की अवेक करता है और अगर वो दोनों मिल गए तो ये दोनों तो भाई साहब इनक्रेडिबल हो जाएंगे। मगर तभी दूसरा बंदा उससे कहता है कि अबे साले ये सब बातें मत कर, शाओमी के पास पहले से ही एक बॉयफ्रेंड है। जिसके बाद शाओमी हमारे मेन कैरेक्टर से कह रही होती है कि हान चैन चलो हम ब्रेकअप करते हैं अब। जिसके बाद हमें पता लगता है कि हमारे मेन कैरेक्टर का नाम है हान चैन और यही हमारे शाओमी का बॉयफ्रेंड है, मेरा मतलब था। जिसके बाद शाओमी हान चैन से कहती है कि मैंने अभी अभी एस क्लास बॉन्ड की स्पिरिट को अवेक किया है तो तुम और मैं अब एक साथ नहीं रह सकते, तो आगे जाकर फ्यूचर में तुम मेरे साथ कभी भी मत आना, समझे। उसके बाद सारे के सारे लोग हमारे मेन कैरेक्टर हान चैन पर हंसने लगते हैं और उसके बाद हमें पास्ट के कुछ सीन देखने को मिलते हैं जहां पर हान चैन शाओमी की एकदम अच्छी तरीके से सेवा कर रहा होता है, उसके पैर दबा रहा होता है, उसकी फुल इज्जत कर रहा होता है, मगर फिर भी शाओमी हान चैन की बिल्कुल भी इज्जत नहीं करती है और उसको बिल्कुल भी भाव नहीं देती है। जिसके बाद सभी लोग हान चैन से कहने लगते हैं अरे हान चैन तू लूजर, क्या अभी भी तू यहाँ पर खड़ा रहना चाहता है? क्या तू अभी भी सोचता है कि तू प्रेसिडेंट फोनिस की वर्दी है? और वैसे भी यहाँ पर बहुत से लोग हैं जो कि तुझसे काफी ज्यादा टैलेंटेड हैं और वो शाओमी के लिए अच्छे भी रहेंगे, तो तू यहाँ से निकल जा। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और प्रोफेसर कहता है कि अगला है हान चैन और जैसे ही हान चैन उस स्टोन को छूता है तो वहां पर पहले तो कुछ नहीं होता है। जिसके बाद हान चैन अपने मन में कहता है कि यहाँ पर कुछ हो क्यों नहीं रहा। जिसके बाद शाओमी हान चैन से कहने लगते हैं जैसा सोचा था तुम केवल एक कूड़े के डब्बे के बराबर हो, तुम अपनी पावर को अब एक भी नहीं कर सकते और तुम मेरे साथ रहना चाहते हो। मगर तभी वो स्टोन काफी तेजी से चमकने लगता है, जिसे देखने के बाद सभी लोग कह रहे होते हैं क्या ये एस लेवल की अवेकनिंग है, जिस पर दूसरा कहता है नहीं ये डबल एस लेवल की अवेकनिंग है बे। जिसके बाद वो स्टोन सभी को बताता है कि name Han Chen level triple S spiritual contract talent divine awakening. जिस पर शाओमी काफी घबराते हुए कहती है कि आखिर ये कैसे पॉसिबल है, इसने अभी अभी ट्रिपल एस स्पिरिट कॉन्ट्रैक्ट को Awake किया है जो कि अभी तक सौ सालों में किसी ने नहीं किया है। और जितने भी वहां पर लड़के खड़े होते हैं वो सभी कह रहे होते हैं कि आखिर ये क्या बोला है बे, इस कमीने को कैसे ट्रिपल एस लेवल की स्पिरिचुअल पावर मिल गई। मगर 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 वहां पर जितनी भी लड़कियां होती है ना वो तो हमारे मेन कैरेक्टर पर एकदम फिदा हो गई होती है। कोई कह रही होती है कि ब्रदर चैन मेरे साथ चलिए, तो दूसरी कहती है नहीं चैन मेरे साथ चलो। जिस पर एक पिंक बालों वाली लड़की कहती है कि ब्रदर चैन मैं एक बी लेवल स्पिरिट की कॉन्टैक्ट हूँ, आप मेरे साथ कॉन्टैक्ट कीजिए, मैं काफी सेंसिबल हूँ और मेरे पास काफी सारी टेक्निक है। साला ये किस टेक्निक के बारे में बात कर रही है वे। जिसके बाद हमें एक और नई लड़की देखने को मिलती है जो कि हान चैन से कह रही होती है कि मुझे पिक करो ब्रदर, मेरे पास तीन सौ साठ सेट है कॉस्प्ले के और मैं तुम्हें श्योर करती हूँ कि मैं हर दिन तुम्हें नए नए कपड़े दिखाऊंगी, यानी कि नए नए कॉस्प्ले। जिस पर हान चैन सभी का दिल तोड़ते हुए कहता है कि मुझे माफ करना, मैं तुम में से किसी को भी चॉइस नहीं करने वाला हूँ। फिर उसके बाद हाचैन के सामने उसका सिस्टम अपीयर होता है जो कि उसे बहुत से कुछ चीजें बताता है जो कि मैं तो नहीं बताने वाला, तुम खुद पॉज करके देख लो। और उसके बाद फिर शाओमी हान चैन को रोकते हुए कहती है कि हान चैन जरा मेरी बात सुनो, मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि तुम एक ट्रिपल एस लेवल की स्पिरिट को भी करोगे और मैंने पहले जो तुम्हारे बारे में कहा था साथ में गलत थी, तो क्या हम फिर से एक हो सकते हैं। जिस पर हान चैन कहता है कि क्या अभी अभी तो तूने मेरे साथ ब्रेकअप किया था, अब तू फिर से मेरे साथ आना चाहती है। और तभी हान चैन के सामने उसका सिस्टम अपीयर होता है जो कि उसे बता रहा होता है कि name Xiaomi S grade spiritual partner है वगैरह फलाना ढमकाना। जिसके बाद शाओमी हान चैन से कहती है कि अगर तुम मेरे साथ एग्री हो तो मैं तुम्हें अलाउ करती हूँ मेरे हैंड को होल्ड करने के लिए आज से, और अगर तुम इससे भी सेटिस्फाई नहीं हो तो तुम मुझे ये किस कर सकते हो, मगर हाँ मैं एक किस से जाना कुछ नहीं करूंगी क्योंकि ये अब लाइन से जाना क्रॉस हो जाएगा। मगर हान चैन शाओमी से एकदम सख्त तरीके से कहता है कि तू और तेरे ऑफर दोनों भाड़े में जाओ, मैं तो इसको रिजेक्ट करता हूँ। जिसपर शाओमी हान चैन से कहने लगती है कि हान चैन रुक जाओ, मैं मजाक कर रही थी, तुम्हें जो मेरे साथ करना है तुम कर सकते हो, अगर तुम मुझे पेलना चाहते हो तो बेड पे पेल लो, मगर रुक जाओ प्लीज, मुझे छोड़कर मत जाओ। मगर तभी शाओमी के सामने काफी लड़कियां आ जाती हैं जो कि शाओमी से कहने लगती है शाओमी अपने आप को इतना इनोसेंट बताने की कोशिश बिल्कुल मत करो, वो तुम ही हो जिसने पहले ब्रदर हान चैन के साथ ब्रेकअप किया था और अब जब उसके पास ट्रिपल एस लेवल की स्पिरिट आ गई है तो तुम उसके साथ जाना चाहती हो, क्या तुमने उसे पागल समझ रखा है। जिसके बाद वहां पर एक तीसरी लड़की आती है जो कि सबसे कहने लगती है अरे सुनो, जो कैंपस की ब्यूटी है ना शाओ, उसने केवल ई लेवल टैलेंट को Awake किया है। जिसके बाद एक दूसरी लड़की हंसते हुए कहने लगती है कि एक ई लेवल स्पिरिट को Awake करना, अरे हाँ ये भी तो सौ सालों में एकमात्र ऐसी ह्यूमन है जिसने ए लेवल जैसे स्पिरिट को Awake किया है। जिसके बाद सभी लोग ब्यूटी क्वीन का मजाक बनाने लगते हैं। जिसके बाद हमें वही लड़की देखने को मिलती है जिसका नाम होता है शियाओ, और लोगों का इतना मजाक बनाने के कारण शियाओ रोने लगती है और वो वहां से भागने लगती है। मगर शियाओ सीधे जाके हाचैन से टकरा जाती है। जिसके बाद हाचैन शियाओ से कहता है अरे रुको संभल के गिर मत जाना, और वो उसे अपनी बाहों में भर लेता है सबके सामने। इसके बाद शियाओ कहती है नहीं मैं ठीक हूँ, मगर हमारे मेन कैरेक्टर के सामने उसका सिस्टम पॉपअप होता है। उसके बाद सिस्टम हमारे एमसी को बता रहा होता है कि name Xiao ई रैंक स्पिरिट की कॉन्ट्रैक्ट है इसके पास, ट्रेड का पता नहीं, डिवाइनिटी यस मगर अभी अननोन है। जिसके बाद शाओ हान चैन से कहने लगती है मुझे माफ करना, मैं आपसे टकरा गई, कहीं आपको लगी तो नहीं। मगर हान चैन शाओ के सर पर हाथ धरते हुए उससे कहता है अगर मैं तुम्हें इन्वाइट करूँ अपना स्पिरिट पार्टनर बनने के लिए तो क्या तुम उसे एक्सेप्ट करोगी? जिस पर शाओ बड़े हैरान होते हुए कहती है क्या मैं? जिसको सुनने के बाद सारी की सारी लड़कियां एकदम शौक में चली जाती है। कोई कहता है कि ब्रदर चैन आप ये क्या कर रहे हैं, तो दूसरी कहती है अरे नहीं ये सुनने के बाद मैं मर क्यों नहीं गई। और फिर तीसरी लड़की कहती है कि ब्रदर चैन आपने ये क्या क्या मेरा दिल तोड़ दिया। मगर सबसे ज्यादा हालत खराब तो भाई साहब शाओमी की होती है, जो कि काफी बुरा मुंह बनाते हुए कह रही होती है तुमने अभी अभी क्या कहा, तुम इस यूजलेस ई रैंक के साथ अपना स्पीड कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हो, वो भी मुझे छोड़कर, मुझ जैसी एस लेवल की स्पीड को छोड़कर, मैं तुमसे अभी लड़ना चाहूंगी। मगर तभी वहां एकेडमी के प्रिंसिपल आ जाते हैं, जो कि हान चैन से कहते हैं कि भाई ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। जिसके बाद प्रिंसिपल हान चैन से कहने लगते हैं हान चैन मैं समझ सकता हूँ कि तुम काफी पावरफुल हो, मगर तुम इस जैसी ई रैंक के साथ अगर अपना कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो शायद आगे जाके तुम्हारे लिए काफी रिस्की भी हो सकता है ये सब। जिसके बाद सिया रोते हुए हान चैन से कहने लगती है कि हान चैन प्रिंसिपल सही कह रहे हैं, मेरा टैलेंट तुम्हारे लिए बिल्कुल भी वर्दी नहीं है और मैं तुम्हारे लिए एक यूजलेस हूँ। मगर तभी वहां पर एक बंदा आ जाता है जो कह रहा होता है जरा एक मिनट रुको, तेरा नाम हान चैन है ना, तू ही है वो जिसने आज यहाँ पर इतना हंगामा खड़ा कर दिया। जिसके बाद शाओमी अपनी आंखों को चौंधाते हुए उस बंदे से कह रही होती है कि गॉड फादर। जिसके बाद गॉड फादर हान चैन से कह रहा होता है कि मैंने अभी अभी सुना था कि किसी ने मेरी गॉड डॉटर पर अपने ट्रिपल एस रैंक की पावर का इस्तेमाल किया है उसे बुली करने के लिए, तो क्या वो तू है? और अगर तुम कंफ्यूज हो रहे हो कि ये ग्रैंड डॉटर है या गॉड डॉटर, तो मैं पहले ही बता दूं कि गॉड डॉटर का मतलब होता है देवपुत्री, एक टाइप से तुम उसे उसकी पोती जैसा ही समझ सकते हो। जिसके बाद गॉड फादर हान चैन को पकड़ते हुए उससे कहने लगता है कि इतना एरोगेंट बनने की कोशिश बिल्कुल मत कर, तू मुझ पर विश्वास कर या नहीं कर, मगर मेरे रहते हुए यहाँ पर कोई भी तेरे साथ कॉन्टेक्ट नहीं कर सकता, समझा। इसके बाद शाओमी वहां पर कहने लगती है कि गॉड फादर ने एकदम सही कहा, जल्दी से जल्दी तुम उनसे माफी मांगो और मेरे साथ कॉन्टेक्ट करो। जिसके बाद हान चैन शाओमी से कहने लगता है क्या तू मेरे लायक भी है। जिसके बाद गॉड फादर हान चैन पर अटैक कर देता है और उसे कहता है कि साले तू अब जाकर मर, मगर प्रिंसिपल वहां पर गॉड फादर को रोक लेते हैं। जिसके बाद प्रिंसिपल बोलते हैं कि गॉड फादर तू अपनी औकात में रह, तेरे को पता है क्या ये ट्रिपल एस लेवल का अवेकनर है, तुझे पता है ये हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। जिस पर गॉड फादर काफी गुस्से में कहता है ठीक है मैं इसको छोड़ रहा हूँ, मगर एक शर्त पर, ये केवल शाओमी के साथ ही कॉन्टेक्ट करेगा और अगर किसी ने भी इसके साथ कॉन्टेक्ट किया तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। जिसके बाद हान चैन कहने लगता है ठीक है फिर मैं तो केवल शाओ के साथ ही कॉन्टेक्ट करूंगा और कोई भी मेरा इस डिसीजन को बदल नहीं सकता है। जिसके बाद हान चैन शाओ को अपनी बाहों में भरते हुए कहता है चलो मैं शाओ कैंपस की ब्यूटी अपने इस कॉन्ट्रैक्ट को साइन करते हैं, साला लाइन मार रहा है ये तो। जिसके बाद शाओ हान चैन से कहने लगती है कि मुझे माफ करना अगर मैं कुछ भी तुम्हारे लिए ट्रबल खड़ी करती हूँ। जिस पर हान चैन उससे कहने लगता है अरे माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है, तुम मेरे ही लायक हो। जिसके बाद हान चैन और शाओ ये दोनों ही अपने कॉन्ट्रैक्ट को साइन करने लगते हैं और कुछ ही समय बाद कॉन्ट्रैक्ट पूरा भी हो जाता है। जिसके बाद वहां पर सिस्टम अपीयर होता है जो कि बताता है Xiao you will triple S spirit contract transform from ancient divine weapon Fuji Kyun trade none Divinity sword valour and lotus heart. और उसी के बाद इसका पहला चैप्टर यहाँ पर एंड हो जाता है। तो मिलते हैं इसके चैप्टर टू में, तो तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, ध्यान से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।